हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मैं डी आपको इस यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं कि आ, कोई स्टॉक ऊपर कैसे जाएगा, कब जाएगा, कैसे जाएगा और नीचे कैसे आएगा और कब आएगा, ये कंडीशन क्या होती है, कैसे बड़े लोग ये जज कर लेते हैं यहाँ पे कि स्टॉक कहाँ जाने वाला है, कि मार्केट गिरेगा, ऊपर रहेगा, रेजिस्टेंस क्या है, सपोर्ट क्या है, ये आज थोड़ी सी हम बात कर रहे हैं। तो देखिए, यहाँ पर मैंने एक अंबुजा सीमेंट का ये स्टॉक निकाला है और कल का ही चार्ट है, फ्राइडे का ही। तो आप लोग एक चीज़ समझिए, यहाँ पर मैं दो चीज़ बताऊंगा आपको कि एक तो यहाँ लाइन चार्ट पे बता रहा हूँ, एक कैंडल चार्ट पे बताऊंगा। बड़ा इजी है, बड़ा सरल है, बहुत छोटी वीडियो है, ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं बनाने वाला मैं। चाहे तो आप आधा घंटा में कोई चीज़ व्यूअर को दे दो या फिर दस पाँच मिनट में ही दे दो, दो मिनट में दे दो, तो वो तो अपने ऊपर है। अब देखिए यहाँ पर क्या है कि देखिए ये देखो, आप एक यहाँ क्लिक करिए, यहाँ पर देखिए ये तो यहाँ तीन सौ उनतालीस का एक पॉइंट बना है, तीन सौ उनतालीस पॉइंट साठ। अभी आप एक बार यहाँ क्लिक करें, ये तीन सौ उनतालीस है पचपन। अभी आप एक बार यहाँ क्लिक करें, यहाँ कितना है तीन सौ अड़तीस पॉइंट नब्बे उनतालीस करीब। अभी यहाँ करें तीन सौ उनतालीस, अभी देखिए यहाँ पे एक बार क्लिक करें तीन सौ अड़तीस। तो ये इसने यहाँ पर क्या है कि अपना एक यहाँ पर रेजिस्टेंस क्रिएट कर दिया कि मार्केट ये बार बार यहाँ तक जा रहा है, फिर नीचे आ रहा है। लोगों ने टारगेट लगा रखे हैं तीन सौ उनतालीस चालीस, तीन सौ उनतालीस अड़तीस, तीन सौ उनतालीस, तो वो उसको टच करता है और जैसे ही टारगेट हिट होता है तो वो नीचे आ जाता है। अब देखिए यहाँ से क्या है कि यहाँ से ये ये नीचे आया है। अभी नीचे क्यों आया मैं आगे आपको कैंडल चार्ट पर बताऊंगा क्यों आया, उसका आने का क्या तरीका होता है। अभी देखिए यहाँ पर देखिए, अब आप लोग हम बात करते हैं इसके सपोर्ट की। तो देखिए सपोर्ट में देखो क्या सपोर्ट ले रहा है, ये तीन सौ छत्तीस पॉइंट पचहत्तर, अभी यहाँ पर तीन सौ सैंतीस, तीन सौ छत्तीस पॉइंट अस्सी, अभी एग्जिट तो निकल के नहीं आएगा ना, थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है। अभी देखिए यहाँ पर तीन सौ सैंतीस और यहाँ पर तीन सौ सैंतीस, तो हम मान लेते हैं तीन सौ छत्तीस से तीन सौ छत्तीस के, तीन सौ छत्तीस से सैंतीस के बीच में अगर ये तीन सौ छत्तीस को ब्रेक करता है तो इसका टारगेट होगा यहाँ पर तीन सौ चौंतीस। और फिर ये तीन सौ चौंतीस को ब्रेक करता है, देखिए तीन सौ चौंतीस यहाँ देख रहे हैं आप, तीन सौ चौंतीस, ये देखिए आप लोग तीन सौ चौंतीस, यहाँ देखिए आप तीन सौ चौंतीस, तैंतीस चौंतीस, फिर यहाँ देखिए चौंतीस। अब ये तीन सौ चौंतीस को अगर ब्रेक करता है तो इसका फिर टारगेट होगा दो तीन सौ उनतीस। ये होती है सपोर्ट और रेजिस्टेंस की पावर। अगर मान लो ये अपने रेजिस्टेंस को कल तोड़ता है, 340 से ऊपर निकलता है, तो 345-50 तक जाने से कोई नहीं रोक सकता। आप देख लेना, ये पैटर्न मैं आगे बता रहा हूँ, ये पैटर्न अगर कल बनता है कैंडल का तो ये ऊपर जाएगा, और उसके बाद में क्या एक्शन करना है ये हम आगे बात करते हैं। चलिए यहाँ पे ये चार्ट है। अब इस चार्ट में एक चीज़ देखिए आप लोग कि ये कहाँ से कैसे ये ऊपर आया और कैसे नीचे गया है, इस पर बात करते हैं हम लोग। देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ये चार्ट में एडजस्ट कर लेता हूँ पहले। अब देखिए आप यहाँ पर देखिए एक कैंडल स्टिक पैटर्न होता है। देखो पहले तो इसमें क्या करना है आपको, जैसे ऐसे सिंपल हम लोग देखते हैं चार्ट, इसको सही तरीके से करना है। कैसे, यहाँ एक हैकी आसी है, यहाँ पर इसको क्लिक करना है ऐसे। अब देखिए अब ये एक्यूरेट वैल्यू दे रहा है हमको, पहले वहाँ थोड़ा सा फेक वैल्यू आती है, आप लोग हैकी साकी कर लेंगे, यहाँ पर आसी कर लेंगे तो फिर वो सही आएगा वैल्यू। अब आप देखिए ये जो वहाँ पर जो फेक वैल्यू थी आ रही थी नज़र, वो गायब हो गई। देखिए मैं आपसे कह रहा था ना कि ये नीचे क्यों आया है, ऊपर क्यों गया है, इसका एक पैटर्न बनता है कैंडल स्टिक का। कैंडल स्टिक पैटर्न बहुत सारे प्रकार, चौंसठ, पैंसठ, अस्सी तक की कैंडल स्टिक के नाम है यहाँ पर प्रकार के, लेकिन अभी उनका हमें कोई नाम से तो कोई मतलब नहीं है, हमें काम से मतलब है। दैट मीन्स हमको यहाँ एग्जाम देने वाले नहीं है कि हम वहाँ पेपर देने जा रहे हैं, उसमें एग्जाम में आएगा कि कौन सा कैंडल स्टिक प्रकार, हमें यहाँ पैसा कमाना है। तो पैसा कमाने के लिए आपको उसका टाइप समझना है और उसका एक्शन समझना है कि ये कब कौन सा कैंडल बनता है, किस टाइप का, और उसके बाद मार्केट क्या रिएक्शन देती है। तो ये समझिए आप लोग। देखिए यहाँ पर ये आपको एक कैंडल दिखाई दे रही है, ये देखिए जब जब आपके सामने इस टाइप की कैंडल बने, मतलब उसमें समान मात्रा में बायर घुसे और समान मात्रा में सेलर घुसे, तब जाके हमारी ये कैंडल बनती है। देख लो आप ध्यान से देख लो, मैं थोड़ा और बड़ा करूं, देखिए और बड़ा कर देता हूं, ये देखिए उसका जो अपर विक है वो बराबर हो और नीचे वाला जो विक है वो भी सेम हो, मतलब ऊपर एंड नीचे, upper wick and lower wick दोनों बराबर हों, और ये जो कैंडल है वो छोटी बने। इससे बाद आप समझ जाना कि मार्केट का जो ट्रेंड है ना वो चेंज होने वाला है, या तो ऊपर जाएगा, अगर मार्केट ऊपर जा रही है अप ट्रेंड है, अगर ये कैंडल बनती है तो उसका चांस है कि वो डाउन ट्रेंड में मार्केट आएगी, और अगर ये बनता है ये कैंडल तो जब डाउन ट्रेंड में बनता है तो आप समझ जाना कि ये मार्केट अब ऊपर आने वाली है। देखिए यहाँ भी इस तरीके का एक बनाया कैंडल आप देख रहे हैं, थोड़ा सा यहाँ देखिए ये बराबर है, यहाँ बायर एंड सेलर दोनों एक संग ही इस पर अंदर गए हैं। और उसके बाद में मार्केट का रुझान देखिए आप, अपर मार्केट चलिए अपवर्ड के लिए चपा, यहाँ पर देखो सामान बनाया तो ये डाउनवर्ड के लिए गई है। ये एक्शन होता है कि जहाँ से हम मालूम करते हैं कि स्टॉक कहाँ जाएगा, समझ रहे हैं। अभी देखिए यहाँ पर क्या होता है कि देखिए, और देखो आप ये देखिए आप लोग, हाँ एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा इसमें कि आपको जो एंट्री लेनी है वो करीब करीब तीसरे कैंडल में एंट्री लेनी है। हमारा फर्स्ट कैंडल का उसको स्ट्रक्चर बन जाने दीजिए कि देखो ये स्ट्रक्चर हमारा बन गया यहाँ पर। अब देखिए आप एक बड़ा करके दिखाता हूँ आपको, ये देखिए, ये देखिए यहाँ पर समान मात्रा में देखो ऊपर देखिए और नीचे देखिए, ये देखिए आप, ये दोनों upper wick and lower wick दोनों ही समान बनी है। दैट मीन्स इसमें बायर भी आए हैं और सेलर भी आए हैं, तो वो दोनों ही बराबर मात्रा में आए हैं। सॉरी, अगर यहाँ पर सेलर ज़्यादा होते, अगर यहाँ पर सेलर ज़्यादा होते तो यहाँ पर डाउन ट्रेंड होता अगर, और यहाँ पर रहे क्या बायर ज़्यादा, तो यहाँ पर ये अप ट्रेंड बन गया। देख रहे हैं आप लोग, ये देखिए अब बाई चांस मैंने यहाँ एक ये कैंडल स्टिक बन गया, मुझे मालूम पड़ेगा कि ये ऊपर जाने वाला है। अब इसके बाद में मैंने यहाँ भी वेट किया क्योंकि मैं कंफर्म नहीं कर पाया कि अब कहाँ जाएगा, लेकिन यहाँ मैं एंट्री मार दी मैंने, क्योंकि ये इसका क्या होता है, ये जो हमारा जो आपका बुलिश कैंडल होता है उसका यहाँ ओपन होता है और ये यहाँ क्लोज होता है। यहाँ क्लोज होने के बाद फिर भी ये ऊपर ही बना है। ये देखो यहाँ पर ये क्या हुआ है, यहाँ यहाँ ये नीचे से आया और ये ओपन हुआ, इसका यहाँ क्लोज हो गया, फिर ओपन हुआ, फिर क्लोज हो गया। तो अभी आप लोग क्या देख पा रहे हैं यहाँ, यही देख पा रहे हैं ना कि जब जब आपके सामने ये कैंडल बन रही है यहाँ पर, जिसकी अपर विक और लोअर विक समान है, तो उसके बाद में ट्रेंड यहाँ पर चेंज हुआ है। देख रहे हैं, ये देखिए, ये देखिए आप लोग, ये देखिए, ये देखिए। और मार्केट के एंड पॉइंट में भी आप एक चीज़ नोट कर लीजिए कि अभी भी यहाँ पर लगभग ये अपर एंड ये अपर एंड लोअर विक इसका समान ही है। तो कल मार्केट में क्या हो सकता है ये कल ही मालूम पड़ेगा, क्योंकि हमने तीन का इंतजार कर लिया है। अभी यहाँ इसके बाद भी हमें देखिए टाइम ऐसा होता है, हम लोग पहले से ही सोच लेते हैं, पहले से नहीं सोचना है, पहले उसको कैंडल स्टिक पैटर्न को बन जाने दीजिए, जैसे ही वो बनेगा तब हमें एक्शन लेना है, ठीक। चलिए इसके बाद में अब हम लोग यहाँ पर आपको बता दें कि ये आज की जो मेरी युक्ति है जो मैंने आपको बताई है वो बहुत ही कारगर है और काम करती है। अगर इसको हम कोई और भी चार्ट, जैसे माने आपको मैंने एक चार्ट दिखाया है, तो आप लोग और भी चार्ट यहाँ ले सकते हैं, देख सकते हैं यहाँ पर कि जैसे मान लीजिए यहाँ पर इसका चार्ट हम लोग देख लेते हैं हैथवे, इसको टेक्निकल में चले जाते हैं हम लोग, और टेक्निकल में जाने के बाद में यहाँ चेक करिए, देखिए अभी आप देखिए यहाँ पे, अरे अभी हमें इसमें क्या करना है ना, चार्ट पर जाके यहाँ के हैकी आसी लगाना है, हैकी आसी ये, तब जाके हमें मालूम पड़ता है, ऐसे नहीं। आ, तो देख, देखा कमाल हैकी साकी का, अभी कैंडल पर लगा रही तो हमें मालूम नहीं पड़ रहा था, लेकिन जैसे ही हैकी साकी किया तुरंत देखो यहाँ पे मालूम पड़ने लगा। देखो इसने बराबर यहाँ पे wick upper and lower wick बनाया है, तुरंत मार्केट देख लीजिए कहाँ से कहाँ भाग गया। देख रहे हैं आप, ये पहचान है, कोई भी आपको ट्रेनिंग पैसे दे के भी इस चीज़ को नहीं बताएगा जो मैं आपको बता रहा हूँ। लेकिन एक बात याद रखना, यहाँ एंट्री तीसरे पे करनी है, चाहे भले हमारा थोड़ा सा नुकसान हो जाए, क्योंकि हमें तीसरे पे कंफर्म हो जाता है तीसरी कैंडल पे कि ये मार्केट अब कहाँ जाएगा। और मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि स्टॉक मार्केट में हंड्रेड परसेंट कुछ भी नहीं होता, सौ परसेंट कुछ भी नहीं होता है। अगर आप इस रूल को फॉलो करोगे तो आपकी दस ट्रेड हो सकता है नुकसान दें, लेकिन नब्बे ट्रेड फ़ायदा ही देने वाली होंगी। समझ रहे हैं मेरी बात?
तो देखिए यहाँ पर देखिए आप, फिर देखिए ये बना है यहाँ पर, देखिए ये ये देखिए ये ये कैंडल स्टिक बना देख रहे हैं आप, ये देखिए यहाँ पर इसके दोनों का देखिए बड़ा और बड़ा कर देता हूँ, थोड़ा और बड़ा कर देता हूँ, देखिए बराबर है दोनों, देखिए upper wick and lower wick दोनों ही बराबर हैं। तो ये है युक्ति जिससे आप लोग यहाँ पर मार्केट के स्टॉक को पहचान सकते हो कि हमारा ये स्टॉक कहाँ जाने वाला है, ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। देखिए यहाँ भी देखिए आप लोग, ये देखिए upper wick and lower wick दोनों बराबर हैं, फिर ये डाउन ट्रेंड गया है। तो आप समझ लीजिए अगर आपको कहीं भी ये कैंडल मिलती है तो आप अलर्ट हो जाइए कि मार्केट अब अपना रुख बदलेगी। देखिए मैंने, मैं वीडियो तो बहुत छोटी बनाना चाह रहा था, लेकिन कई जगह मैंने आपको ये चीज़ करके दिखाई है, क्योंकि प्रैक्टिस जितनी ज़्यादा होती है ना उतना ही आदमी परफेक्ट बनता है। Practice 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 makes a perfect man है, कहावत सुनिए ना, ये सत्य कहावत है। आप जितना चार्ट देखोगे, जितना चार्ट देखोगे, जितना चार्ट देखोगे, उतनी ही प्रैक्टिस होती है। तो ये युक्ति को यूज़ करना, चार्ट को देखना, इस्तेमाल करना, फिर मुझे बताना कि आपके ये काम आई या नहीं आई, ठीक। और देखिए फिर भी एक बार मैं कहूँगा, स्टॉक मार्केट में हंड्रेड परसेंट कुछ भी नहीं होता है। आ, कोई भी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो अपने वित्तीय सलाहकार से सलाह लेने के बाद ही करें। मैं आपसे अगली वीडियो में फिर मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।